जैहिन दोस्तों आज यूपी के मुखमंत्री योगी अदित्तिनात का एक वीडियो काफी वाइरल हो रहा है। उस वीडियो में उन्होंने हैदराबाद के असदुद्दीन ओवैसी के बारे में कहते हुए ये कहा है कि असदुद्दीन ओवैसी भी एक दिन हनुमान चालिसा पड़ते नजर आएंगे। आएए देखते हैं यूपी के मुखमंत्री योगी अदित्तिनात ने एज्जेक्ट क्या कहा है। भायो में आप देखना आगे आगे होता क्या है। यूपी के मुखमंत्री योगी अदित्तिनात के इस बयान के बाद MIM के स्पोक्सपर्सन वारिस पठान ने एक ट्यूट किया है। आएए जानते हैं वो ट्यूट क्या है। Mr. योगी अदित्तिनात, you have taken oath on the constitution, but you speak the same language of that साहिनबाग terrorist. भारत में जितना तुम्हें हनुमान चालीसा पढ़ने का हक है, उतना ही असदुद्दीन ओवैसी को कुरान और नमाज पढ़ने का हक भारत का संबिदान देता है। आप इस बात पर अगर गौर करेंगे कि हमारे देश यानि हिंदुस्तान यानि भारत की जो राजनीती सुरू होती है, और कहीं न कहीं धर्म को लेकर के ही राजनीती सुरू होती है, और धर्म पे ही खतम होती है। आपने बहुत सारे नेताओं के भासन सुने होंगे, वो कोई भी community के हो, मैं ये नहीं कहे रहा हूँ कि ये particular community, वो किसी भी community के हो सकते हैं, लेकिन उनके जादा तर भासन, जब भी वो election का campaign करते हैं, तो कहीं ने कहीं वो जात, धर्म, बहुत सारे मुद्दों को ले करके आते ह लेकिन जात धर्म पे ही, मतब इस पीच जात धर्म पे सुरू होता है, इस पीच जात धर्म पे खतम होता है, आपने ये कभी नहीं देखा होगा कि जो चुनावी मुद्दा होता है, यानि चुनाओ जब चुनाओ देश में जब चुनाओ हो रहा होता है, तो आपने ये साय से नहीं है विकास की बात हो रही है या रही है विकास के मुद्दे पर टीका टिपनी हो रही है अप कोई भी स्पीच उठाईए आप उसमें बहुत सारी बाते होंगी लेकिन आप देखोगे कि वहां पर कहींने कहीं घुम फीर करके दार्मिक मुद्दा जरूर रहता है अगर किसी एक community के लोगों ने अगर protest कर लिया तो उसको कहीं ने कहीं पाकिस्तान से जोड़ दिया जाता है कहीं ने कहीं जो है आपका आतंगवादी टेररिस्ट इस तरह का जो है उसको खिताब दे दिया जाता है दूसरी कम्मुइटी के लोग अगर करते हैं तो कहीं न गहीं उसको संक आद्मी कह दिया जाता है अ कट्तरवादी कह दिया जाता है हिंदु कह दिया जाता हैं कहीं न गहीं दे масс में अगर आपको देखने को मिल में तो पष्पर और सिरफ हिंदू, Muslim, Sikh, एस continues और इस बसे ज़ादा जो अगर आपको देखने को मिलेगा डिवेट वो हिंदू और मुस्लिम में हिंदू कुछ बोल देता है मुसलिम कुछ बोल देता किसी को ये पता नहीं कि ये सब बोल करके ये सब करके वो आखिर साबित क्या करना चाहते हर धर्म बहुत ही अच्छा होत हर धर्म का ग्यान होना चाहिए हर धर्म का लोगों को अपने धर्म का पालन करना चाहिए उसमें उसकी आजादी होनी चाहिए लेकिन किसी पे अपने धर्म को थोपना ये गलत है चाहे वो मुसलिम हो चाहे वो हिंदू हो चाहे वो सिख हो चाहे वो इसाई हो किसी को धर्म को थोपना नहीं चाहिए अभी जैसा योगी अदितना ची ने एक अपने भासन में कहा कि असाद उधदीन ओवैसि को एक दिन जो है एक दिन असद रृषफ भी हनुमान चालीशा पड़ते नजर आएंगे मैं जितना मैं 돼 जैना है असदुद्दीन ओवैसी के बारे में तो उनको कई धर्मों का ग्यान है कई धर्मों की किताबों को उन्हों ने भी पढ़ा है कुरान के अलावा भी गीता क्योंकि कभी-कभी वो रेफरेंस देते हैं तो उन्हों और ने कहीं न कहीं कभी न कभी तो हनुमान चलिसा के बारे में भी पढ़ा होगा कि क्या लिखा हुआ है लेकिन किसी पे अगर आप forcefully अगर ये कहोगे तो वो एक बिवादित ब्यान हो जाता है यानि कि अगर मैं अपनी मर्जी से गीता पढ़ू, कुरान पढ़ू, हनुमान चलिसा पढ़ू, तो ठीक है लेकिन अगर कोई मुझे ये कहे कि नहीं तुमको गीता पढ़ना ही पढ़ेगा, तुमको कोई ये कहे कि कुरान पढ़ना ही पढ़ेगा, वाइवल पढ़ना ही पढ़ेगा, या फिर और भी कोई स्लोक है जो पढ़ना ही पढ़ेगा, तब वह सारे रियक्शन्स हो रहे होंगे कि अच्छा योगी आदितनात ने ये बोला तो अभी अभी आसद उतीन होई सी उसका जवाब क्या देंगे या फिर और को जैसे अभी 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 तो माम के स्पोक्सफर्सन वारिस पठान ने ट्विट किया है आगे भी इस पे बहुत सारे ट्विट आएंगे तो कहीं नहीं दोस्तों कहने का मतलब यह है कि हमारे देश की जो इस्थिति है हमारे देश में जो राजनीती शुरू होती है वो सिर्फ और सिर्फ धर्म के मुद्द को ले करके जिस दिन विकास के मुद्दे पर एक दूसरे लोग जो है एक दूसरे पठी का टिपनी करना सुरू कर देंगे तब सही माने में भारत देश हमारे इंडिया का सही विकास होगा इस तरह से धार्मिक बुद्धों में कहीं ने कहीं हमारा देश हिंदुस्तान उलच क रह जाएगा थैंक यू सो मच